दोस्तों, इन दिनों Emraan Hashmi पर बॉलीवुड का एक गाना काफी फिट बैठता है, झूठ बोले कौआ काटे, काले कौवे से डरियो। तो भैया Emraan Hashmi थोड़ा सा झूठ कम बोलिए और भाई काले कौवे से डरिए, यानी कि अगर आप झूठ बोलेंगे तो काला कौवा जो है वो आपको काटेगा। यानी कि भाई कल तक आप जिस बात से मुंह फेरते नजर आ रहे थे, आज आप उसी बात पर हां बोलते नजर आ रहे हैं कि हां भाई मैं इस फिल्म का हिस्सा बनने वाला हूं। दोस्तों, आप लोगों को याद ही होगा कि कुछ दिनों से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक खबर काफी वायरल हो रही थी कि भाई दबंग खान की आने वाली अगली फिल्म में Emraan Hashmi की एंट्री हो चुकी है। और भाई जब यह खबर सोशल मीडिया पर आग की तरफ फैलने लगी और भाई इस खबर को लेकर जब Emraan Hashmi से पूछताछ की गई कि क्या आप वाकई में दबंग खान की आने वाली फिल्म का हिस्सा बनने वाले हैं, तो भाई उन्होंने इस बात को सिरे से खारिज करते हुए ये बात सबको कह दी कि भाई मुझे आप लोगों से ये बात पता चली है कि मैं ये फिल्म करने जा रहा हूं। लेकिन भाई अब Emraan Hashmi खुद ये बात सबको बता रहे हैं कि हाँ भाई बात हो रही है, मैं इस फिल्म में आने वाला हूं, बहुत जल्दी ये घोषणा हो जाएगी। मेरी तमन्ना थी कि मैं दबंग खान के साथ काम करूं। तो दोस्तों फाइनली अब Emraan Hashmi खुद ये बात बोलते नजर आ रहे हैं कि भाई वो दबंग खान के फिल्म में एंट्री मारने वाले हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लिख रहा हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है बॉलीवुड के इस सदी के रियल मेगा स्टार यानी कि दबंग खान Salman Khan से और उसके साथ बॉलीवुड के सीरियल किसर यानी कि भैया Emraan Hashmi से। तो दोस्तों ये खबर तो आप लोगों को तो पता ही है कि भैया इन दिनों दबंग खान अपनी आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि Tiger 3 को लेकर काफी चर्चाओं में है, जिसका काम बहुत जल्दी ही शुरू हो जाएगा मुंबई में। यानी कि भैया उनके फिल्म की शूटिंग जो है मुंबई में बन रहे सेट में शुरू की जाएगी। यानी कि भैया मुंबई में इस फिल्म की शूटिंग का सेट बन रहा, जहां पर इस फिल्म का काम शुरू हो जाएगा बहुत जल्दी। इस बात की तो जानकारी हम लोगों ने आपको दे दी है। और भाई इस फिल्म में Emraan Hashmi मुख्य विलेन के तौर पर नजर आएंगे। इस बात को लेकर काफी दिनों से चर्चाओं का बाजार गर्म था, लेकिन जब Emraan Hashmi से यह बात पूछी गई थी तो भाई Emraan Hashmi ने इस बात से सिरे सिरे से इनकार कर दिया था कि वो इस फिल्म का हिस्सा नहीं बनने वाले हैं। फिर उसके बाद जब Emraan Hashmi को Katrina Kaif और Salman Khan के साथ Tiger 3 के मुहूर्त पर देखा गया तो भैया उनसे फिर यह सवाल पूछा गया कि भाई आप इस फिल्म में हैं कि नहीं, तो वहां पर भी वो चुप रह गए, कुछ नहीं बोले, शांति से इस बात को दबाए रखें। और अब भाई फाइनली मुंबई सागा के प्रमोशन के दौरान उन्होंने ये बात मान ली है कि हाँ वो इस फिल्म का हिस्सा बनने वाले हैं। यानी कि भैया यशराज फिल्म्स की तरफ से उनसे बात की जा रही है कि वो इस फ्रेंचाइजी में एंट्री मारे और लगभग लगभग ये बात फाइनल मानी जा रही है कि उनकी इस फ्रेंचाइजी में एंट्री होने जा रही है। और उसके साथ साथ उन्होंने ये बात भी कही है कि भैया उनकी भी दिली तमन्ना थी कि वो Salman Khan के साथ किसी फिल्म में काम करे और उनको इस बात से खुशी मिलेगी कि वो Salman Khan के साथ इस फिल्म का हिस्सा बनेंगे। तो दोस्तों फाइनली अब ये बात आप ऑफिशियली मान लीजिए कि भैया बहुत जल्दी ही ये खबर हम लोगों के सामने आ जाएगी कि भैया इस फिल्म में Emraan Hashmi की एंट्री हो चुकी है। तो दोस्तों अक्सर हम लोग बॉलीवुड में ये बात देखते हैं कि भैया हमारे बॉलीवुड के बड़े-बड़े मेकर्स, बॉलीवुड के बड़े-बड़े कलाकार पहले खबरों को वो फैलने देते हैं, उसके बाद उन खबरों से वो इनकार करने लगते हैं और फाइनली फिर सबके सामने आकर बोलते हैं हाँ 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 मैं ये करने वाला हूं, हाँ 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 मैं ये करने वाला हूं। तो भैया ऐसा क्यों होता है भाई? अगर सब कुछ हो रहा है, आप इस फिल्म का हिस्सा हैं, तो भाई पहले ही हाँ बोल दीजिए, हाँ ना वाला सिचुएशन क्यों रखते हैं? तो दोस्तों आपकी एंट्री से, यानी कि भैया Emraan Hashmi की एंट्री से इस फिल्म का बज़ नो डाउट बहुत ही बढ़ेगा और Emraan Hashmi बॉलीवुड के बेहतरीन कलाकारों में से एक है और उनकी जब इस फिल्म में एंट्री होगी तो नो डाउट ये फिल्म अलग लेवल पर जाने वाली है। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें तो बताइएगा कि भाई जब Emraan Hashmi का मुकाबला दबंग खान से होगा इस फिल्म में, तो भाई ये मुकाबला कितना जबरदस्त होगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।